आगे चलें तो जरा हम यहाँ पर अपना प्यारा भारत बना लेते हैं ताकि हम आपको हड़प्पा सभ्यता के कुछ बिंदु समझा सकें, ठीक है। चले, अभी कोई समस्या हो मुझे बताना बिंदु, ठीक है, बिल्कुल बिंदास बताना, ठीक है बंधु। देखो जरा, अगर हम भारत की बात करें तो मैप देख के समझ में आ रहा होगा ये गुजरात वाला हिस्सा है, राजस्थान है, पंजाब ऊपर जम्मू कश्मीर लद्दाख वाला हिस्सा है, ठीक है। यहाँ देखे जरा, यहाँ एक नदी बहती है, तो नदी किस कलर के लिए, ग्रीन ले लेते हैं। तो कैलाश पर्वत से एक नदी निकली और ये आकर के डेल्टा बना दिया इसने अरब सागर में। इस नदी का नाम है सिंधु नदी। क्या नाम है इस नदी का? सिंधु। जिन्होंने नहीं पढ़ा है कोई दिक्कत नहीं, हम पढ़ा देते हैं, ठीक है। इस नदी का नाम क्या है? सिंधु नदी है। अब हुआ क्या, ये कहानी है तो बहुत पुरानी, ये कहानी 1826 से स्टार्ट हुई है, लेकिन 1912 में एक आर्टिकल छपा और आर्टिकल का नाम था हड़प्पा की मोहरें। अब कहानी शुरू करते हैं कि एक्चुअल में हड़प्पा की खुदाई कैसे शुरू हुई, ऐसा क्या हुआ था, क्या जानकारी मिली थी कि ये खुदाई शुरू हो गई, और फिर ऐसा क्या हुआ कि इसका नाम sindhu ghati sabhyata भी पड़ा। चलो तो इसी बात को समझते हैं। अब एक एक करके सारे बिंदुओं को समझना आप। पहला पॉइंट क्या देखेंगे, 1912 की बात है। जे एफ फ्लीट नाम का बंदा, जे फ्लीट भी इनको बोला जाता है, ठीक है, जे फ्लीट भी इनका नाम मिलेगा। ये एक ब्रिटिश अधिकारी थे, इन्होंने एक आर्टिकल लिखा, इस आर्टिकल का नाम था हड़प्पा की मोहरें, ठीक है, हड़प्पा की मोहरें। चले जी, अब जब इनका आर्टिकल ये प्रिंट हुआ तो बहुत सारे लोगों ने पढ़ा। इन्होंने आर्टिकल जो है ये तीन कहानियों पर आधारित था, ठीक है, तीन कहानी थी जिसके आधार पर इन्होंने इस कहानी को लिखा कि हड़प्पा में कुछ मोहरें पाई गई हैं जो बताते हैं कि पिछले जमाने में कोई ना कोई यहाँ पर सिविलाइजेशन रहा करती थी। अब ये तीन कहानी क्या थी इनको समझते हैं। देखिए जरा ये कहानी कहाँ से स्टार्ट होती है। एक घटना 1826 के आसपास होती है, एक घटना 1856 में होती है और एक घटना 1873 में होती है। ये घटना क्या है एक एक करके सुन लेते हैं। 1826 में मैनसन जी को ईंटें मिलती हैं, ठीक है। अब होता क्या है, एक्चुअल में वो गांव से गुजर रहे होते हैं, वो गांव होता है हड़प्पा। तो वहां के लोग क्या करते हैं, मतलब वहीं खुदाई करके ईंटें निकालते हैं और घर बना लेते हैं। उन्होंने कहा यार ये सही है, तुम्हें कहीं जाना नहीं पड़ता ईंटें वीटें खरीदने कि नहीं, यहाँ तो खुदाई करते हैं तो बहुत सारी जमीन के नीचे ईंटें मिल जाती हैं। अब जो मैनसन थे वो आर्कियोलॉजिस्ट, उन्होंने कहा यार कोई चीज तो होनी चाहिए, पर इस घटना को इतना ज्यादा मतलब बड़े लेवल पे नहीं देखा गया। अब भारत में डलहौजी का टाइम पीरियड आया अठारह तिरपन। अठारह तिरपन में भारत में रेलवे का स्टार्ट हो गया। जब रेलवे स्टार्ट किया गया तो कराची से ठीक है, लाहौर से कराची तक के लिए रेलवे ट्रैक बनाना था। रेलवे ट्रैक जब बनाते हैं तो उसका नियम होता है, रेलवे ट्रैक ऐसा नहीं होता बच्चा के लो दो ऐसे पटरी बिछा दी चलने दो ट्रेन, नहीं, इन पटरियों को मजबूत करने के लिए नीचे पांच लेयर तक खुदाई की जाती है। पांच लेयर होती है, उसमें सीमेंट होता है, ईंट होता है, सारा है, और इनको बांधा जाता है, नहीं तो पता चला पटरी ट्रेन के साथ ही चली गई, है ना। तो जब ये खुदाई की गई तो खुदाई में कुछ ईंटें मिली और बहुत सारी मिली। तो अब देखो पहले भी ईंटों वाला एक किस्सा सुना, फिर दोबारा सुना, और तीसरी बार में भी क्या हुआ, ईंटों का किस्सा सुनने में आया कनिंघम के द्वारा। तो जब ये किस्से सुनने में आए, इसको सुना जीएफ फ्लीट ने। जीएफ फ्लीट ने एक आर्टिकल लिखा हड़प्पा की मोहरें, और उसमें इन तीनों घटनाओं के विषय में लिखा। जब ये घटना लिखी गई, हड़प्पा की मोहरें आई, फिर 1921 में दयाराम साहनी ने, ठीक है, डीआरएस लिख देती हूं मैं यहाँ पे, दयाराम साहनी ने तय किया कि हम खुदाई करेंगे जिस जगह पे ये खबरें बनाई गई हैं। तो वो पहुंच गए भाई साहब हड़प्पा में खुदाई करने। जो उन्होंने खोदा, उन्हें जो सबसे पहले नगर मिला, जहां खुदाई की गई, जो सबसे पहले नगर मिला उसका नाम था हड़प्पा, ठीक है। यही कारण हुआ कि इसका नाम क्या पड़ गया, हड़प्पा सभ्यता पड़ गया। लेकिन 1931 की बात है, मतलब 1921 के बाद बहुत सारे नगर खोजे गए। फिर एक टाइम पीरियड आया उन्नीस इकतीस, उन्नीस इकतीस में सर जॉन मार्शल ने कहा कि इसका नाम हड़प्पा सभ्यता ठीक नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो सभ्यता है, मतलब कि जो नगर मिले हैं, बहुत सारे नगर मिले हैं, वो कहाँ बसे हुए हैं? सिंधु नदी के किनारे बसे हुए हैं। कहाँ बसे हुए हैं? सिंधु नदी के किनारे बसे हुए हैं। तो अब हड़प्पा तो केवल यही है और ये फैले तो और भी जगह हैं, तो इसका नाम sindhu ghati sabhyata होनी चाहिए। तो अब प्रश्न क्या बनेगा? प्रश्न ये बनेगा कि हड़प्पा सभ्यता किस नदी के किनारे? सिंधु। sindhu ghati sabhyata किसने नाम दिया? तो हम कहेंगे सर जॉन मार्शल ने दिया। अगर हम इन सारे नगरों को मिलाते हैं तो ये देखने में कैसा लगता है? ट्रायंगल लग रहा है। यानी कि दूसरा प्रश्न क्या हो गया कि हड़प्पा सभ्यता का जो आकार है, है ना, हड़प्पा सभ्यता का आकार, साइज, शेप, ये सब आएगा। आकार कैसा है ये पता होना चाहिए, है ना, ये इसका एरिया कितना है, क्षेत्र कितना है, ये पता होना चाहिए। इसकी लंबाई कितनी है, लेंथ कितनी है, इसकी विड्थ कितनी है, चौड़ाई कितनी है, ठीक है। और किसी भी क्षेत्र की अगर लंबाई है और चौड़ाई है तो किसी अंतिम बिंदु से गिना गया होगा कि यहां से लेके यहां तक इतनी इसकी क्या है, लंबाई है, और यहां से लेके यहां तक इसकी क्या है, चौड़ाई है। यानी कि हड़प्पा सभ्यता का नॉर्थ पॉइंट कौन सा है, साउथ कौन सा है, वेस्ट कौन सा है और ईस्ट कौन सा है, ये भी प्रश्न बन जाएंगे, है ना। तो देखो जरा आकार की बात करें तो ट्रायंगल हो गया, क्या हो गया, ट्रायंगुलर हो गया, यानी कि हम कहेंगे त्रिभुजाकार। तो एक प्रश्न ये, जितने ये पॉइंट बता रहे हैं ये सारे के सारे प्रश्न हैं, है ना। आओ देखें जरा, क्षेत्र की बात करें तो बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ किलोमीटर, ठीक है, ये क्या है, इसकी पूरा एरिया हो गया। लंबाई की बात करें और चौड़ाई की बात करें तो 1600 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है, और लंबाई की बात करते हैं, ये लंबाई की बात करें तो 1400 किलोमीटर लगभग इसकी लंबाई बताई जाती है। पर ऐसा नहीं है कि यही फिक्स है, और भी इसमें छोटे छोटे क्षेत्र जो है उनको भी यहाँ पर जोड़ा जाता है। चले आओ यहाँ पे आते हैं। अब देखें नॉर्थ में देखें सबसे अंतिम बिंदु कौन सा था वो पूछ लेंगे। तो पीछे देखो जरा, अगर हम नॉर्थ में देखें तो जम्मू कश्मीर वाले हिस्से में जा रहा है, साउथ में देखें तो महाराष्ट्र वाले में, ये यूपी वाले में, और ये चला गया बलूचिस्तान में। ठीक है, चार बिंदु हुए बलूचिस्तान में। इन्हीं चार बिंदुओं की अपन बात करते हैं। तो सबसे ऊपर की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या मिला, मांडा मिला। मांडा नाम की जगह, ये जगह है कहाँ, ये जगह जम्मू एंड कश्मीर में थी। और किस नदी के किनारे थी, तो हम लिख देते हैं चिनाब नदी के किनारे। एक सेकेंड, चिनाब नदी के किनारे। तो हमने नॉर्थ पॉइंट देख लिया, ठीक है। हाँ, दैमाबाद, ईस्ट आलमगीर, वेस्ट सुरकोटदा, हाँ बहुत बढ़िया, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा चेंज करना है। आओ जरा यहाँ आते हैं, ईस्ट की बात करें तो आलमगीर कहाँ पड़ता है, यूपी में। किस नदी के किनारे पड़ता है, हम कहेंगे हिंडन नदी के किनारे, ठीक है। मैम ये लाची क्या है किलोमीटर वाला, मतलब समझ नहीं पाए, क्या पूछना चाह रहे हो? आर तेरावत नाम है, है ना। लाची क्या है ये समझ नहीं पा रहे, जरा प्रश्न को फिर से पूछो फिर बताएंगे, ठीक है। आलमगीर और नदी कौन सी है, हिंडन है। अभी हिंडन नदी कौन सी है भाई साहब, ये यमुना की सहायक नदी है, ठीक है, यमुना की सहायक नदी है। अब आते हैं वेस्ट में। अब किसी ने जैसे आंसर किया है शुद्ध कोटदा गुजरात, है ना, कौन है, आर सेरावत ने ही आंसर किया है कि मांडा नॉर्थ में है, दैमाबाद साउथ में है, ईस्ट में आलमगीर है और वेस्ट में सुरकोटदा है। अब चलो इसको थोड़ा ठीक करते हैं। सुरकोटदा नहीं, मैंने बोला बलूचिस्तान। क्या बोला मैंने, बलूचिस्तान। नदी कौन सी है, दास्क नदी है। कौन सी नदी है, दास्क नदी है। अब यहाँ पे दो नगर हैं, ठीक है, दो नगर हैं। एक है सुरकोटदा गुजरात, जहां से हड्डी के साक्ष्य मिले, और एक है सुतकांगे डोर, है ना। दोनों सुनने में एक जैसे लग रहे हैं। जैसे एमपी में एक जिला है जिसका नाम निवाड़ी है और एक जिला है भिंड, उसके अंदर निवारी नाम की तहसील है। तो निवारी और निवाड़ी एक जैसा है। और बताते हैं, इटावा नाम का एक जिला है जो यूपी में पड़ता है, और इटावा नाम का एक गांव टाइप से है जो झाबुआ में पड़ता है, ठीक है, वो एमपी का है। ग्वालियर नाम का एक संभाग है, एक जिला है जो एमपी में पड़ता है। ग्वालियर नाम का एक गांव भी है जो राजस्थान में पड़ता है। बालाघाट नाम की पहाड़ियां महाराष्ट्र में पड़ती हैं और बालाघाट नाम का एक जिला एमपी में पड़ता है। तो एक जैसे नाम बहुत सारे हैं जिसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है जी। आओ आगे चले। अच्छा, कोड पूछ रहे हो, ठीक है, आओ देखें जरा। दास और नदी को, नदी हो गई दास्क नदी, दास्क नदी और जगह का नाम क्या हो गया? सुतकांगेडोर, सुतकांगे डोर, ठीक है जी, सुतकांगे डोर। यहां तक चीज क्लियर है। अच्छा, स्वाति ठाकुर कह रही है मैम इंग्लिश में भी बताओ। हाँ बिल्कुल, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे मैंने कहा, जब मैंने आकार की बात की, ठीक है, इनके आकार की, तो मैं जो भी चीज है वो साथ में बोलती जा रही हूँ। I think so, मुझे नहीं लगता मैंने कोई भी शब्द इसमें से ऐसा है जो इंग्लिश में नहीं बताया हो। क्षेत्र की मैंने बात करी तो हम बोलेंगे इसको एरिया। लंबाई की बात करेंगे तो हम बात करेंगे इसकी लेंथ कितनी है, ठीक है, इसकी लेंथ कितनी है। चौड़ाई की बात करेंगे तो हम बोलेंगे इसकी विड्थ कितनी है। और मुझे लगता है कि इतनी मामूली सी इंग्लिश है, जहां टफ आएगा हम खुद ही पूरा सेंटेंस बोल देंगे, ठीक है। बलूचिस्तान की बात करें, अब देखो बलूचिस्तान हम हिंदी में लिखें या इंग्लिश में, है ना। दास्क नदी हम हिंदी में लिखे हैं या इंग्लिश में। सुतकांगे डोर हम हिंदी में लिखें या इंग्लिश में, ये सुतकांगे डोरी होंगे। अब हम साउथ की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या है, दैमाबाद नाम की एक जगह पड़ती है। किस नदी पे है, है ना, किस नदी पे है, तो भैया हम कहेंगे यहाँ पे प्रवरा। तो हम पहले शहर का नाम लिख देते हैं यहाँ पे, तो शहर है दैमाबाद। कौन सा शहर हो गया? दैमाबाद, ठीक है। Which bank of river? Pravara. Pravara is a tributary of, जल्दी आंसर करो, Pravara is tributary of Godavari. किसकी सहायक नदी है? गोदावरी की, ठीक है। तो नदी क्या हो गया? प्रवरा हो गया, ठीक है। किसकी सहायक नदी है? मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, गोदावरी की सहायक नदी है। और ये जगह पड़ती कहाँ है? तो हम कहेंगे महाराष्ट्र में पड़ती है। क्लियर? हाँ, गोदावरी की, ठीक है। दायमाबाद, प्रवरा और गोदावरी की सहायक नदी है। बहुत बढ़िया। चले, तो हमने क्या देख लिया, ये कुछ पॉइंट्स देख लिए जहां से प्रश्न बन सकते हैं, है ना। यहाँ पे कुछ हमने पॉइंट्स देख लिए जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। अगर वो आपसे पूछ ले कि हड़प्पा के एक्सकवेशन किसने किया था, तो हम कहेंगे दयाराम साहनी ने। किस वर्ष स्टार्ट हुआ, तो 1921 में ये कहानी शुरू हुई थी। अभी हमें हड़प्पा के बाद और भी नगर घूमने जाने हैं, अभी कहानी बची हुई है, लेकिन हड़प्पा से बनने वाले और जो प्रश्न है उनको अपन क्या कर लेते हैं, कवर कर लेते हैं। आओ जी आगे चलते हैं। तो हम जरा एक बार इस पर नजर मार लेते हैं कि 1826 में सबसे पहले चार्ल्स मैसन ने बताया था, फिर 1856 में रेलवे ट्रैक की बात हुई थी। मैंने कहा बटन बंधु, है ना, दो भाई थे, विलियम बटन, जेम्स बटन, उन्होंने खुदाई स्टार्ट की थी, तो उन्होंने भी क्या कुछ ईंटों के बारे में बताया। तो अठारह छप्पन में जॉन बटन एवं विलियम बटन ने कराची से लाहौर तक रेल लाइन बिछाने के दौरान हुई खुदाई में पुरातात्विक अवशेष प्राप्त किए, जिसके बारे में बताया गया। आगे देखिए जरा, फिर मैंने कहा 1873 में कनिंघम को भी कुछ चीजें मिली जो दर्शा रही थी कि ईंटें पुरानी कहानी से जुड़ी हुई हैं। फिर फाइनली जाकर के 1912 में जे एफ फ्लीट नाम के बंदे ने एक आर्टिकल लिखा, ठीक है। तो इसको पहली डिस्कवर 1826 में मानी जाएगी, नहीं इसलिए नहीं मानी गई क्योंकि ऐसा होता है अपन रास्ते में चल रहे हो, अपन को कुछ चीज डली मिल गई, लेकिन हमने उस पर रिसर्च नहीं की ना, हम तो उसको लेके चले आए। तो रिसर्च 1921 से स्टार्ट हुई थी, इसलिए 1920 माना, 1921 माना जाता है, ठीक है। तो देखिए नाइनटीन, 1912 में एक आर्टिकल आया, क्या? हड़प्पा की मोहरें। क्या आया? हड़प्पा की मोहरें, seal from, seals from Harappa, seals from Harappa. इस आर्टिकल को पढ़ करके फिर इन तीनों घटनाओं पर ध्यान दिया गया कि हाँ यार कुछ तो हुआ है, यहाँ खुदाई की जानी चाहिए। फिर 1921 से दयाराम साहनी जी ने क्या किया, खुदाई करना चालू की और सबसे पहला जो नगर मिला वो था हड़प्पा। इसीलिए क्या कहा गया इस पूरी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता। लेकिन 1931 में सर जॉन मार्शल ने, किसने? सर जॉन मार्शल ने, तो हम यहाँ लिख देते हैं, एक सेकेंड कहाँ गया पेज, हाँ यहाँ पे लिख देते हैं सर जॉन मार्शल, क्योंकि ये प्रश्न बनता है कि सिंधु घाटी का नाम सिंधु घाटी किसने रखा, तो याद रखना सर जॉन मार्शल ने सिंधु घाटी का नाम sindhu ghati sabhyata रखा था, ठीक है जी। चले <laughs> क्या कह रहा है हिमांशु, पैदा करने वाले से बड़ा पालने वाला होता है, वैसे ही है। <laughs> हाँ वैसे ही मान लो, ठीक है जी, वैसे ही मान लो। चले जी आगे चलते हैं, है ना। तो हमने ये पॉइंट्स देख लिए। कल वाली कहानी यहाँ पे आपको लिखी मिलेगी, है ना। तो कल वाली कहानी मैंने हाथ से लिखी हुई थी, कल की आपको पीडीएफ मिली होगी। अच्छा ये और बता देना मेरे को पीडीएफ मिली है कि नहीं मिली आप लोग को, है ना। तो देखो कल हम बात कर चुके थे कि हमें सिंधु नदी मिली थी, फिर हमने मंदिर जाना की सोचा, मंदिर मिला नहीं, तो हमें पता चला कि मातृ देवी के यहाँ पे पूजा होती है, पशुपतिनाथ की पूजा होती है, है ना। तो ये सारे पॉइंट्स आपको मैंने कल भी पढ़ाए थे और ये सारे पॉइंट्स आपको लिखे हुए भी मिल जाएंगे, तो ये वाली पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। आओ जी आगे चलते हैं। ये चीज हम आपको बता चुके हैं कि नॉर्थ में कौन सा है, साउथ में कौन सा है, वेस्ट में कौन सा है और ईस्ट में कौन सा है, ठीक है जी। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये एरिया दिखने में कैसा लग रहा है, ट्रायंगुलर लग रहा है। ये है कितना, तो हम कहेंगे बारह निन्यानवे छह सौ स्क्वायर किलोमीटर है। तो जो मैंने पढ़ाया है वो चीज आपको लिखी भी मिलेगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जैसे हम जल्दी जल्दी में लिख रहे हैं, आप समझ नहीं आया, डॉक्टर वाली राइटिंग हो गई, तो इसलिए टाइप भी करा देते हैं कि अगर किसी को समझ ना आ पाए तो उसे टाइप मिल जाए।